नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। अभी से ठीक 48 आवर्स पहले मैंने एक वीडियो अपलोड किया था, मंगल का मकर राशि में प्रवेश। उस वीडियो में मैंने कई सारी घटनाओं का जिक्र किया, कई सारी चीजें मैंने एक्सप्लेन करी, किस समय पर मंगलदेव राशि परिवर्तन करेंगे और उनके राशि परिवर्तन करते ही कैसे त्रिग्रही योग बनेगा, किस तरह का स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा, मंगल और शनि के बीच की टकरार कैसी होगी, बहुत सारी चीजें मैंने उस वीडियो में एक्सप्लेन करी थी। उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने उस वीडियो को जरूर देखा होगा और अगर नहीं भी देखा है तो आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि जाकर के जरूर देख लीजिएगा। उसका टाइटल है Mars ट्रांजिट इनटू Capricorn, मंगल का मकर राशि में प्रवेश। ये वीडियो मैंने 4 तारीख की शाम को अपलोड किया था और आप सभी ने देखा। 5 तारीख को रात को 9 बजे के बाद मंगल देव ने राशि परिवर्तन किया है और मंगल देव ने राशि परिवर्तन करके मकर राशि में प्रवेश करते ही सूर्य, बुध और मंगल की युति को यहां पर क्रिएट किया। एक छोटी सी क्लिप सुनिए कि मैंने इसमें क्या चीज एक्सप्लेन करी है।
किसी के बहकावे में आकर के अपना नुकसान करना, तो इस तरह के योग यहाँ पर जरूर बनते हैं। ये वो समय है जहां पर खासकर देखा जाए तो राजनीतिक उठापटक तो बनी रहेगी, ये और ज्यादा तेज हो सकती है, आप ऐसा कह सकते हैं। कुछ और बड़े नेताओं को परेशानी हो सकती है, चाहे वो फिजिकली सेहत को लेकर के हो जाए, चाहे वो मेंटली इस तरह के एनवायरनमेंट को लेकर के हो जाए, बट परेशानी यहाँ पर बनी रहेगी। इस तरह के योग बनते हैं। कुछ और आप कह सकते हैं कि नए नेताओं के नाम हमें सामने देखने को मिल जाएंगे। इसी के साथ-साथ इस समय में विस्फोटक घटनाएं भी बढ़ जाती है, मतलब कि कोई बड़े धमाके होना, कोई बड़ी प्राकृतिक घटना का होना या किसी तरह के कोई विस्फोटक घटना का होना भी यहाँ पर देखा जाता है। इसीलिए ये समय जो रहता है इसमें एक तो बच्चों से रिलेटेड किसी तरह की परेशानी का आना या बच्चों को किसी तरह के नुकसान को होना, इस तरह के योग ज्यादा बनते हैं। जैसे फॉर एन एग्जाम्पल स्कूल bus से रिलेटेड कोई न्यूज आ गई, स्कूल बस से रिलेटेड कोई हादसा हो गया, इस तरह की कोई न्यूज आई तो वो भी यहाँ पर स्वाभाविक दिखाई देता है। या बच्चों की फैक्ट्री में कुछ हो गया, बच्चों से रिलेटेड कोई चीजों में।
तो कहने का मतलब इसमें मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है किसी तरह का कोई हादसा होना और राजनीति में कुछ तरह की हलचल का होना और नए नेताओं का सामने आना या नए नेताओं की तरफ से परेशानी का होना। इसी में मैंने डायरेक्शन भी एक्सप्लेन किया हुआ है कि कौन-कौन से डायरेक्शंस में प्रॉब्लम आ सकती है, कहां पर प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। चार तारीख को दिन में मैंने ये रिकॉर्डिंग करी थी ऑलमोस्ट, और शाम को आप सभी को देखने को मिली। पांच तारीख की रात को मंगलदेव ने राशि परिवर्तन किया और छह तारीख की सुबह अगर आप ब्रेकिंग न्यूज देखेंगे तो छह तारीख को, मतलब कि आज के दिन जब आप ये वीडियो देख रहे हैं शाम को अगेन सिक्स्थ को मॉर्निंग में जो ब्रेकिंग न्यूज देखने को मिली वो ब्रेकिंग न्यूज क्या है? पटाखों की फैक्ट्री में आग का लगना, एक भीषण आग का लगना पटाखों की फैक्ट्री में। और पटाखे अगेन बच्चे से कनेक्ट करते हैं हम कहीं ना कहीं, फैक्ट्री आ गई यहां पर और आग का विस्फोटक होना, आग की घटना का होना यहां पर बड़े क्लियर शब्दों में देखने को मिला। साथ ही साथ मैंने अपने इस वीडियो में भी कहा था कि सेना का इस्तेमाल किया जाएगा और जब मैं वो न्यूज़ देख रहा था तब रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए सेना को बुलाया जा रहा था, इस तरह की बातें चल रही थी। मुख्यमंत्री ने आपातकालीन बैठक करी और मैं बड़ा सरप्राइज हो गया जब मैंने ये न्यूज़ देखी कि कितनी फ्रिक्वेंटली प्लैनेट ने काम किया। भाई पांच तारीख को रात को आपने राशि परिवर्तन किया है और छह तारीख को आपने अपने काम को शुरू भी कर दिया बिना किसी समय को गवाए। मतलब इतना फास्ट मूवमेंट मंगल का यहां पर देखने को मिला, जबकि अभी तो मंगल देव पंद्रह मार्च तक, सॉरी पंद्रह मार्च तक यहीं पर रहेंगे, लंबा समय है अभी तो, जबकि एक ही दिन हुआ है और ग्रह ने अपना काम आरंभ कर दिया। ये एक घटना नहीं है, इसके अलावा दो और घटना देखने को मिली। कब? छह तारीख को ही, आज ही के दिन। सबसे पहली घटना उत्तराखंड में यूसीसी बिल को देखने को मिली कि उसके ब-, अ, उसके कारण से माहौल जो है वो काफी ग-, ज्यादा गर्मा-गर्मी वाला हो रहा है। और मैंने इस वीडियो में बाकायदा शब्द का इस्तेमाल किया है कि कहीं ना कहीं थोड़ा सा अग्रेसिव एनवायरनमेंट क्रिएट होता हुआ नजर आएगा और वही माहौल यहां पर देखने को मिला। इसके अलावा मैंने एक और घटनाक्रम यहां पर देखा जो कि मैंने बड़ी क्लियर शब्दों में कहा है। इसमें पहली लाइन इस वीडियो की यही है कि जैसे ही मंगलदेव राशि परिवर्तन करते हैं, अराजकता का, विद्रोहक घटनाओं का माहौल तैयार हो जाता है। और साउथ की तरफ से एक बड़ी खबर देखने को मिली, कर्नाटक की तरफ से, कर्नाटक के सीएम की तरफ से खबर देखने को मिली कि सात फरवरी को वो दिल्ली में आंदोलन करने वाले हैं। आंदोलन का नाम है दिल्ली चलो आंदोलन और सात फरवरी को जंतर मंतर पर ये आंदोलन वो करेंगे।
और बड़े शब्दों में मैंने कहा है कि आंदोलन होंगे या विद्रोह वाली घटनाएँ होंगी और सरकार को किसी तरह की परेशानी देखने को मिल सकती है, इस तरह के योग बनते हैं। साथ ही साथ नए नेताओं के नाम अचानक से सामने आ जाना, जो कि आप चाहे उत्तराखंड के उधर से ले लीजिए, आप चाहे यहाँ पर इस तरफ से ले लीजिए, तो दोनों ही एंगल से आपको ये घटनाएँ क्लियरली देखने को मिल रही। अब सोचने और समझने वाली बात यह है कि एक दिन हुआ है मंगल के राशि परिवर्तन को 24 घंटे के से भी कम समय में, क्योंकि 5 तारीख को मंगलदेव ने राशि परिवर्तन किया है रात को 9 बजे, एंड मंगलदेव ने राशि परिवर्तन करते ही कितनी जल्दी अपने रिजल्ट्स देना शुरू कर दिया। यही एक अद्भुत साइंस है। ये एक देखिए, क्योंकि जब मैंने उस वीडियो को बनाया, मैंने उस वीडियो को बनाते समय कैलकुलेशंस करी, कोई मेडिटेशन नहीं किया, कोई इंट्यूशनल चीजें नहीं देखी, कोई सपना नहीं आया। It is a basically pure Vedic astrological calculations. उस गणना को करने के बाद ही मैंने एक कैलकुलेशन आप सभी को बताई और बहुत कम समय में उस कैलकुलेशंस के जो रिजल्ट, जो शब्दों का प्रयोग किया गया, वो एज इट इज आपके सामने होता हुआ दिख रहा है। और ट्रस्ट मी, अभी तो ये समय शुरू हुआ है, मतलब कि मंगलदेव अभी तो शुरुआत में है। जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे और कई बड़ी घटनाएँ इस समय के दौरान में होते हुए नजर आएँगी। और फिफ्टींथ ऑफ मार्च से पहले पहले आप सभी बार-बार अलग-अलग घटनाओं को सुनेंगे और जब आप उन सभी घटनाओं को सुनेंगे तो अपने दिमाग में एक चीज जरूर रखिएगा कि इसके पीछे मंगल का प्रभाव तो जरूर है। अभी और भी ग्रह अपना काम कर रहे हैं, और भी ग्रहों के बारे में मैं कैलकुलेशन कर रहा हूं, जो कि बहुत जल्दी आपको बताऊंगा कि और कौन-कौन सी घटनाएँ होने वाली हैं। और मैं अक्सर कहता हूं लोगों को कि आप सभी बहुत दूर की मत सोचिए, 5 साल 10 साल बाद आपके जीवन में क्या होगा वो मत सोचिए, क्योंकि जिस दौर में हम रह रहे हैं हमें जरूरत है अगले पल क्या होगा उसको जानने की, अगले समय में मेरा अगला महीना, मेरा अगला हफ्ता, मेरा अगला दिन कैसा जाएगा वो जानने की ज्यादा जरूरत है, क्योंकि यहां पर चीजें स्टेबल रहेंगी तो हम आगे को और ज्यादा स्टेबल कर पाएंगे। तो इसीलिए मंगल देव ने अपना काम शुरू कर दिया है और 12 राशियों का वीडियो मैं नहीं बना पाया किसी कारणवश, उसको मैं अलग तरीके से किसी अलग वीडियो के साथ बनाने की कोशिश करूंगा ताकि आप सभी को मदद मिल जाए। और उस कॉम्बिनेशन को मैं अभी सूर्य के बारे में और शनि के बारे में भी एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर के आ रहा हूं, उससे भी आपको सारी जानकारी देखने को मिलेगी कि कैसे और इस घटना में सूर्य और शनि अपना योगदान देने वाले हैं, वो कैसे अपने इंपॉर्टेंट रोल को यहां पर आप सभी के सामने रखने वाले हैं। सरकार के लिए एक टफ समय यहां पर है, एक साल का जो समय रहेगा, सॉरी एक महीने का समय, I am sorry, एक महीने का जो समय रहेगा ये सरकार के लिए एक तरह से टफ टाइम देखने को मिलेगा। देश के अलावा दुनिया में भी बड़ी घटनाएं, विस्फोटक घटनाएं होने के योग यहां पर बनते हैं और दुनिया में भी इसका प्रभाव हमें बड़े लेवल पर देखने को मिलेगा। कब, कहां और किस तरह की घटनाक्रम यहां पर प्लान हो रही है वो सारी जानकारी आपको मिलेगी कुछ ही दिनों में। तब तक के लिए उम्मीद करता हूं कि आप सभी ज्योतिष के इस सब्जेक्ट को समझेंगे, ज्योतिष के इस सब्जेक्ट पर अपनी रुचि को थोड़ा सा और बढ़ाने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ मैं हमेशा एक चीज कहता हूं, किसी भी कारण से एस्ट्रोलॉजर गलत हो सकता है बट एस्ट्रोलॉजी गलत नहीं है, इस बात को जरूर समझिए। कोई भी विद्या, कोई भी साइंस गलत नहीं है। हमारे ऋषि मुनियों ने इतनी मेहनत से इस साइंस को जो निकाला है, ये साइंस बहुत बहुत अच्छे तरीके से काम कर, करती है और प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। जो चीज आईने की तरफ साफ है, जो एक एक वर्ड लिखा हुआ पूरी तरह से क्लियर है, उसमें आप गलती की गुंजाइश निकाल ही नहीं सकते। तो इसीलिए आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि थोड़ा सा विश्वास इस शास्त्र पर बना करके रखें, ना कि आप अपने आप को बोलें कि ये शास्त्र खराब है, क्योंकि ये शास्त्र, ये साइंस एक बहुत बड़ी सपोर्टिंग सिस्टम हम सबकी लाइफ के लिए बनता है और हम सबकी लाइफ को अच्छा बनाने के लिए इसका बहुत बड़ा योगदान है। आगे कई सारी चीजें मैं लेकर के आ रहा हूं आप सभी के लिए, जो आपको बताएंगी कि कैसे आप अपने जीवन में भी और अच्छी चीजें कर सकते हैं और कैसे अपने जीवन की परेशानियों को सॉल्व करने के लिए एक नया रास्ता निकाल सकते हैं। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।